नमस्कार, मेरा नाम अंजेलू है। मैं आदाका महिला समाख्या में एनपीएम संघ कार्यकारी के तौर पे काम कर रहा हूँ। हमारे प्रोग्राम के अंतर्गत हम एनपीएम प्रैक्टिस को बढ़ावा देते हैं। हम किसान बहन एवं भाइयों को यह बतलाते हैं कि किस प्रकार से रासायनिक चीज़ों को कम उपयोग में लाकर कम खर्च में काम कर सकते हैं। हम किसानों को बढ़ावा देते हैं कि वो इस तरह के घोल बनाकर उपयोग करें। हमने पहले भी इन्हें इस तरह का घोल बनाने के बारे में बताया है। इस वीडियो में श्री पर्वतलू हमें इसे बनाने की विधि और इसके फ़ायदे के बारे में बताएंगे। इन सभी बातों को इस वीडियो में विस्तृत चर्चा की जाएगी। Neemastram बन, को बनाने के लिए किन किन सामग्रियों की आवश्यकता होती है?
Neemastram बनाने के लिए आवश्यक सभी सामग्रियां हमारे आसपास ही मौजूद हैं। Neemastram बनाने के लिए हमें एक ड्रम में पंद्रह घड़ा पानी चाहिए। इसके बाद हमें 10 किलो नीम का पत्ता चाहिए, जिसे अच्छे से पीस कर पेस्ट बना लिया गया हो। उसके बाद हमें दो किलो गाय का गोबर चाहिए। उसके अलावा हमें 10 लीटर गौमूत्र चाहिए, जिसे हम मिश्रण में मिलाएंगे। पीसे हुए 10 किलो नीम के पत्तों को ड्रम में रखे हुए 15 घड़े पानी में मिला दें और ध्यान रखें कि यह अच्छे से मिल जाए। उसके बाद दो किलो गोबर भी उसी ड्रम में मिलाएं। 10 लीटर गौमूत्र भी ड्रम में रखे घोल में मिलाएं। इन सभी सामग्रियों को मिलाने के बाद एक बड़ी छड़ी की मदद से इसे सुबह, दोपहर और शाम को अच्छी तरह से मिलाएंगे, ताकि सामग्रियां ड्रम के निचले हिस्से में जमा ना हो और अच्छे से घोल में घुली रहें। दो दिनों के बाद इस घोल को एक पतले कपड़े की मदद से छान लेंगे। यह छना हुआ घोल हमारे खेत में लगी फसलों पर छिड़काने में काम आएंगी। Neemastram जब बन जाए उसके बाद हम तीन महीने तक इसे ड्रम में रख सकते हैं। यह तीन महीने में ख़राब नहीं होगा, लेकिन यह ध्यान में रखना चाहिए कि बने हुए Neemastram में अलग से पानी नहीं मिलाना चाहिए। अगर हम अलग से पानी मिलाएंगे तो हमें बेहतर परिणाम नहीं मिल पाएंगे। Neemastram के प्रयोग से फसल में लगे कीट और उनके अंडे ख़त्म हो जाते हैं। Neemastram के उपयोग से कई प्रकार की फसलें की बीमारियां भी ख़त्म हो जाती हैं। Neemastram बनाने के लिए आवश्यक सामग्रियां हमारे आसपास ही मौजूद हैं, जैसे पानी, नीम के पत्ते, गोबर और गौमूत्र। इस Neemastram को बनाने के लिए मैंने एक रुपया भी खर्च नहीं किया।
जैविक खेती हम अपने आसपास की मौजूद सामग्रियों की मदद से कर सकते हैं और ये सामग्रियां प्रायः हमारे खेत और मवेशियों से प्राप्त हो जाती हैं। जैविक चीज़ों को उपयोग कर हम कई प्रकार के खाद बना सकते हैं। ये सारी चीज़ें हमारे खर्च को कम करने में हमारी मदद करती है। इनका हमारे स्वास्थ्य, हमारे बच्चों, मवेशियों और खेत की उपज पर काफ़ी सकारात्मक प्रभाव पड़ता है। मैं सभी छोटे और गरीब किसानों से आग्रह करता हूं कि इस प्रैक्टिस को अपनाएं और अपनी ज़िंदगी को खुशियों से भरें। धन्यवाद।